जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बालमुकुंद गुप्त जी से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। बालमुकुंद गुप्त जी संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आपके लिए हम बता दें कि Self Study Classes लेकर आया है आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स है और हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज आपके लिए। तो self study classes app play store से डाउनलोड करिए और इस टेस्ट सीरीज या कोर्स में से आपको जो ही परचेस करना चाहते हैं आप वह यहाँ से परचेस कर सकते हैं। और यहाँ पर सप्ताह में दो दिन ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज भी करवाई जाती है, तो इस टेस्ट सीरीज से भी अवश्य जुड़ें। तो चलिए यहाँ पर self study classes app डाउनलोड करिए प्ले स्टोर से और यहाँ पर अपना बालमुकुंद गुप्त जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन है कि विदाई संभाषण गद्य पाठ की विधा क्या मानी जाती है। विधाई संभाषण गद्य पाठ की विधा पूछा है क्या मानी जाती है, तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अपना यहाँ पर है कौन सा, क्वेश्चन नंबर एक है और इसका सही आंसर है व्यंग, आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दो है कि विधाई संभाषण गद्य पाठ बालमुकुंद की किस रचना से लिया गया है, वह रचना आपके लिए बताना है कौन सी वह रचना है। यहाँ पर चार विकल्प भी दिए गए हैं और आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है यह लिया गया है कौन सी रचना से, शिव शंभू के चिट्ठे। बालमुकुंद गुप्त का जन्म कब हुआ ये आपसे पूछा गया है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। सभी लोग बताएंगे क्या होगा इसका सही आंसर। बालमुकुंद गुप्त का जन्म कब हुआ, तो उन अठारह सौ पैंसठ ईस्वी आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार क्या पूछा है, इनमें से कौन सी रचना बालमुकुंद गुप्त की नहीं है। देखिए नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, तो नहीं में आपकी कौन सी हो जाएगी, तो राइट आंसर है आपका यहाँ पर क्या राइट आंसर, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है, यानी कि सोने का किला आपका बिल्कुल सही राइट आंसर। बालमुकुंद गुप्त का जन्म कहाँ पर हुआ था ये आपके लिए बताना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। कलकत्ता, अमृतसर, वाराणसी, रोहतक, तो इनका जन्म हुआ था कहाँ पर, रोहतक में, तो विकल्प नंबर आपका डी सही आंसर है। बालमुकुंद गुप्त ने किस पत्रिका का संपादन किया था ये आपके लिए बताना है, वह पत्रिका कौन सी है। तो क्वेश्चन नंबर अपना यहाँ पर है छः और छः का राइट आंसर है उपरोक्त सभी, यानी कि अखबार ए चुनार, हिंदुस्तान, हिंदी बंगवासी, ये जो पत्रिका है इनका संपादन बालमुकुंद गुप्त जी ने ही किया था। बालमुकुंद गुप्त का जन्म कब हुआ, तो आपका अब भी एक क्वेश्चन डबल हो गया है, इनका जन्म हुआ था अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर आठ पूछा है, बालमुकुंद गुप्त की प्रारंभिक शिक्षा किस भाषा में हुई थी, हिंदी में, उर्दू में, संस्कृत में, अंग्रेजी में, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है इनकी प्रारंभिक शिक्षा हुई थी बालमुकुंद गुप्त जी की प्रारंभिक शिक्षा उर्दू में। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर नौ पूछा है, बालमुकुंद गुप्त ने किस पत्रिका का संपादन किया था, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है संपादन किया था। तो आपका राइट आंसर है वह पत्रिका कौन सी है? उपरोक्त सभी, यानी कि मथुरा समाचार और रिफाही आम और अखबारी चुनार, ये जो है सभी पत्रिकाओं का संपादन किया था बालमुकुंद गुप्त ने। बालमुकुंद गुप्त के संपा संपादकत्व में उर्दू पत्र कोहे नूर कहाँ से प्रकाशित हुआ था? उर्दू पत्र है कोहे नूर और ये कहाँ से प्रकाशित हुआ था, ये आपके लिए बताना है। तो आपका यहाँ पर बिल्कुल सही राइट आंसर होगा। क्या होगा सही आंसर? दिल्ली, लाहौर, मथुरा या काला कांकर। तो आपका सही आंसर है लाहौर से। विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। बालमुकुंद गुप्त के संपादकत्व में भारत प्रताप कहाँ से प्रकाशित हुआ था? भारत प्रताप बताना है, ये प्रकाशित हुआ था मुरादाबाद, लाहौर, मथुरा या काला कांकर। तो आपका सही आंसर है ये मुरादाबाद। मुरादाबाद से जो है भारत प्रताप प्रकाशित हुआ था बालमुकुंद गुप्त के संपादकत्व में। अगला क्वेश्चन है कि बालमुकुंद गुप्त ने भारत मित्र पत्रिका के संपादक कब, अमृत जो बालमुकुंद गुप्त हैं ये भारत मित्र पत्रिका के संपादक कब बनी थी? क्वेश्चन नंबर बारह है और जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपका सही आंसर है अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी। अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी आपका बिल्कुल सही राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। उर्दू बीबी के नाम चिट्ठी व्यंग्य निबंध किसने लिखा था? उर्दू बीबी के नाम चिट्ठी व्यंग्य निबंध किसने लिखा था? तो ये क्वेश्चन है जो क्वेश्चन नंबर तेरह है, इसका सही आंसर है आपका विकल्प नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर है, यानी कि बालमुकुंद गुप्त आपका सही आंसर होगा। इनमें से कौन सी रचना बालमुकुंद गुप्त की नहीं है? नाखून, शिव शंभू के चिट्ठे या लेख तमाशा, सॉरी खेल तमाशा या सन्निपात चिकित्सा। देखिए नहीं पूछा है बालमुकुंद गुप्त की नहीं है, कौन सी रचना नहीं है? नाखून आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है, बहुत बढ़िया। यहाँ पर पूछा है अनस्थिरता शब्द की प्रकृति और अर्थ को लेकर बालमुकुंद गुप्त ने किसके विरुद्ध एक व्यंग्य लेखमाला लिखी थी? तो किसके विरुद्ध लिखी थी ये आपके लिए बताना है। तो यह लिखी थी महावीर प्रसाद द्विवेदी के विरुद्ध एक व्यंग्य लेखमाला लिखी थी। तो विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। तो यहाँ पर अपन ने देखे बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे बालमुकुंद गुप्त जी से संबंधित। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। और आपके लिए Self Study Classes ऐप से भी अवश्य जुड़ना है, जहां पर आपके लिए हिन्दी साहित्य का संपूर्ण कोर्स और हिन्दी साहित्य की टेस्ट सीरीज उपलब्ध है। और इसी के साथ आपके लिए यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज भी करवाई जाती है सप्ताह में दो दिन, तो इस टेस्ट सीरीज से भी अवश्य अवश्य जुड़ें, ये फ्री टेस्ट सीरीज होती है। सरसा पब्लिकेशन कविमाला वस्तुनिष्ठ की बुक है। और सभी लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।